Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है, चाहे वो CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे, साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो है हमारी class 11th biology chapter number 4, that is animal kingdom, और इसके अंदर भी हम पढ़ेंगे phylum mollusca. तो इससे पहले हमने कंप्लीट कर चुके हैं basis of classification, classification of animal, phylum Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda. तो ये हम सब कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने इनमें से एक भी वीडियो आपकी छूट गई है, कंप्लीट नहीं है, तो प्लीज़ पहले अपना बैकलॉग कंप्लीट कीजिए, उसके बाद ये वीडियो देखिए। तो चलिए स्टार्ट करें। ओके, चलिए तो देखते हैं क्या बोल रहा है ये। This is the second largest animal phylum, ठीक है, मतलब सेकंड लार्जेस्ट, तो कोई इससे बड़ा लार्जेस्ट होगा, मतलब फर्स्ट लार्जेस्ट कोई और है। तो ये क्या है, सेकंड लार्जेस्ट फाइलम है। और फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम कौन है, जल्दी बताइए। अरे इससे पहले जस्ट पढ़ा है, कौन सा? आपका ऑर्थ्रोपोडा। कौन? ऑर्थ्रोपोडा। तो ऑर्थ्रोपोडा हो जाएगा फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम, ठीक है। और mollusca क्या होगा, सेकंड लार्जेस्ट फाइलम। क्लियर है। फिर सेकंड पॉइंट है mollusca आर टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक। हम बात करते हैं हैबिटेट की, कि ये कहाँ पाए जाते हैं, इनका निवास क्या है, इनका बसेरा क्या है, इनका घर क्या है। तो ये पाए जाएंगे टेरेस्ट्रियल मतलब लैंड पर, और एक्वेटिक मतलब पानी में। अब किस पानी में मैम, समुद्र वाले पानी में, सी वाटर में या फ्रेश वाटर में? तो आपको ये दोनों जगह मिलेंगे, मैराइन वाटर में भी मिलेंगे एंड फ्रेश वाटर में भी मिलेंगे। क्या क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं हम और लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की। तो इसमें कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पाया जाएगा? इसमें पाया जाएगा एडवांस। ऑब्वियस सी बात है, है ना, हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो हम नीचे क्यों देखें। तो यहाँ पर क्या पाया जाएगा, advance level of organisation, that is organ system level of organisation. तो यहाँ पर क्या पाया जाएगा, जल्दी बताइए। यहाँ पर पाया जाएगा organ system level of organisation. क्या इतना क्लियर है, जल्दी बताइए, क्या इतना क्लियर है? अब बात करते हैं हम सिमेट्री की। तो इसमें कौन सी सिमेट्री पाई जाएगी? इसमें पाई जाएगी बायलेटरल सिमेट्री। क्या पाई जाएगी? Bilateral symmetry. तो देखिए यहाँ पर लिखा है they are bilaterally बायलेटरली सिमेट्रिकल। ये क्या होते हैं? बायलेटरली सिमेट्रिकल। बट याद है मैंने कुछ बोला था जब मैंने आपको बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन पढ़ाया था और वहां पर मैंने सिमेट्री पढ़ाई थी, तो मैंने पढ़ाया था कि कोई ऐसा है जिसमें कौन सी सिमेट्री पाई जाती है, जिसमें पाई जाती है एसिमेट्री, कोई सिमेट्री ही नहीं होती है। जल्दी बताइए क्या था, जल्दी बताइए क्या था। अरे मैम हमें तो याद आ गया, हमें तो याद आ गया। कौन था? पाइला। कौन था? पाइला। तो पाइला क्या है? mollusca है, है ना। पाइला में क्या पाई जाती है जल्दी बताइए। इसमें पाई जाती है एसिमेट्री, है ना। क्या पाई जाती है? ए सिमेट्री, ठीक है। क्या पाई जाती है? एसिमेट्री, मतलब इसमें कोई सिमेट्री नहीं पाई जाती। क्या क्लियर है? फिर हम बात करते हैं जर्म लेयर की, तो इसमें तीन जर्म लेयर पाई जाती है, outer, middle and inner germ layer. तो ऐसी कंडीशन को हम क्या बोलेंगे? ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन, ठीक है। तो ये क्या होते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। क्या होते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक, मतलब इसमें तीनों जर्म लेयर पाई जाती है। जल्दी बताइए कौन कौन सी तीनों? आउटर, मिडिल और इनर, ठीक है। आउटर को हम क्या बोलते हैं जल्दी बताइए। आउटर जर्म लेयर को हम क्या बोलेंगे? आउटर को हम बोलेंगे एक्टोडर्म, मिडिल को हम बोलेंगे एम से मिडिल, एम से मीजो, एम से मिडिल, एम से मीजो, और इनर एंडो, इनर एंडो, ठीक है। तो इनर लेयर को हम क्या बोलते हैं? एंडोडर्म। क्या इतना क्लियर हुआ? जल्दी बताइए क्या इतना क्लियर हुआ? चलिए, तो अब बात आती है सीलोमेट की, ठीक है। तो ये क्या होते हैं? सीलोमेट्स होते हैं, मतलब इसमें क्या पाई जाती है, कौन सा क्या पाया जाता है? सीलोम पाया जाता है। दो मीजोडर्म के बीच में, मतलब एक जो एक जो मीजोडर्म है वो किसे कवर कर रही है, किसको सराउंड कर रही है? एक्टोडर्म को। दूसरी मीजोडर्म लेयर जो है वो सराउंड कर रही है एंडोडर्म को, और इन दो मीजोडर्म लेयर के बीच में क्या प्रेजेंट होता है जल्दी बताइए? कैविटी प्रेजेंट होती है जिसे हम सीलोम कहते हैं। और ऐसे एनिमल, ऐसे ऑर्गेनिज्म, ऐसा फाइलम जिसमें ये कंडीशन पाई जाती है उसे हम क्या बोलते हैं? उन एनिमल को हम क्या बोलेंगे? सीलोमेट, ठीक है। तो फिर हमने पढ़ा था दो सीलोमेट होती है, है ना, कुछ साइजोसिलोमेट्स होते हैं, कुछ एंटेरोसिलोमेट्स होते हैं। तो ये बताइए यहाँ पर कौन सी कंडीशन पाई जाती है? साइजोसिलोम कंडीशन पाई जाती है। कौन सी? साइजो, ये क्या है? साइजोसिलोमेट है। क्या है? साइजोसिलोमेट, ठीक है।
मतलब इसकी कैविटी को कौन सराउंड करता है, जल्दी बताइए, मीजोडर्म लेयर सराउंड करती है। क्या क्लियर है? अब बात आती है body is covered by calcareous shell, है ना। तो बॉडी जो है वो किससे कवर होती है, कैलकेरियस शेल से। क्या आपको स्नेल याद आया? क्या स्नेल याद आया? तो स्नेल के ऊपर जो बॉडी है, स्नेल की बॉडी है वो कैलकेरियस शेल से कवर होती है, ठीक है। तो इनकी बॉडी जो है किससे कवर होती है, कैलकेरियस शेल से, एंड इज अनसेगमेंटेड, ठीक है, इसमें सेगमेंट्स प्रेजेंट नहीं होते। जैसे हमने बात करी थी किसकी, हमने बात करी थी ऑर्थ्रोपोडा की, जिसमें सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, बट यहाँ पर सेगमेंट्स नहीं होते हैं। तो ये क्या होते हैं, अनसेगमेंटेड। तो ये क्या होते हैं, अनसेगमेंटेड। क्लियर है? फिर इनकी बॉडी जो है वो डिवाइड होती है किसमें, हेड में, मस्कुलर फूड में एंड विसरल हम्प में। जैसे कि ऑर्थ्रोपोडा की जो बॉडी है वो डिवाइड हुई थी किसमें, हेड में, थोरैक्स में एंड एब्डोमेन में। इनकी जो बॉडी है वो डिवाइड होती है हेड में, मस्कुलर फूड में एंड विसरल हम्प में। क्लियर है? तो body divided into, body divided into किस किस में जल्दी बताइए, head, muscular foot and visceral hump. ठीक है, क्या समझ में आया? और ये कैसे होते हैं, अनसेगमेंटेड होते हैं, इसमें सेगमेंटेशन प्रेजेंट नहीं होता। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, आगे बढ़े क्या? अब बात करते हैं a soft and spongy layer of skin form a mantle over visceral hump. ठीक है, तो क्या बात कर रहा है ये भाई, समझ में ही नहीं आया मैम ये पॉइंट। तो इन्होंने क्या बोला है, स्पॉन्जी लेयर होती है, सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी लेयर होती है जो किसको कवर करती है, जल्दी बताइए, विसरल हम्प को कवर करती है और इसको हम क्या बोलते हैं, मेंटल। क्या बोलते हैं, मेंटल। ठीक है, और विसरल हम्प और मेंटल के बीच में जो कैविटी प्रेजेंट होती है उसे हम क्या बोलते हैं, मेंटल कैविटी। क्या बोलते हैं, मेंटल कैविटी। ठीक है, समझ में आया? तो सपोज ये क्या है, विसरल हम्प है। क्या है, विसरल हम्प। ठीक है, इस विसरल हम्प के ऊपर, जस्ट ऊपर क्या प्रेजेंट होती है, सॉफ्ट लेयर प्रेजेंट होती है। ठीक है, क्या प्रेजेंट होती है, सॉफ्ट लेयर प्रेजेंट होती है। ठीक है, इस सॉफ्ट लेयर को हम मेंटल कहते हैं and visceral hump and soft layer के बीच में जो कैविटी प्रेजेंट होती है उसे हम मेंटल कैविटी कहते हैं। क्या कहते हैं, मेंटल कैविटी। क्या क्लियर है, जल्दी बताइए, क्या इतना क्लियर है?
तो देखिए इन्होंने क्या बोला, soft and spongy layer of skin form a mantle over the visceral hump, ठीक है। तो क्या बनाती है, मेंटल बनाती है किसके ऊपर, विसरल हम्प के ऊपर। अब देखिए the space between hump and the mantle is called mantle cavity. क्या मैंने यही बोला था कि किसके बीच में, चलिए कंफ्यूजन ना होना, कंफ्यूजन नहीं मांगते हम, कोई कंफ्यूजन ना बाबा। चलिए ये जो है ये क्या है, विसरल हम्प है। ये क्या है, विसरल हम्प। कहाँ लिखूं, यहाँ लिख दूं, देखिएगा ये कलर, ये कलर शो हो रहा है आपको। ये क्या है, विसरल, क्या है, विसरल हम्प। ये क्या है, विसरल हम्प। क्या है, विसरल हम्प। चलिए इसके अलावा ये कलर दिख रहा है या नहीं दिख रहा, शो हो रहा है ये कलर? रुको रुको रुको, रेड से लिख दूं चलेगा। ये क्या है, अब दिख रहा है क्या, विसरल हम्प। और ये क्या है, ये क्या है, मेंटल। ये क्या है, मेंटल, ठीक है। तो विसरल हम्प और मेंटल के बीच में जो कैविटी प्रेजेंट है, इस कैविटी को हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे मेंटल कैविटी। क्या बोलेंगे, मेंटल कैविटी। क्या क्लियर है? चलिए तो समझ में आया, mantle cavity in which feather like gills are present, ठीक है। और इस मेंटल कैविटी में क्या प्रेजेंट होते हैं, फेदर लाइक गिल्स प्रेजेंट होते हैं। क्या क्लियर है, समझ में आया? आप देखिए they have respiratory and excretory functions, ठीक है। तो ये फेदर लाइक गिल्स जो होते हैं ये किसका काम करते हैं, रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन का, कोई वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालने का काम भी इसी से होता है, एंड गैसियस एक्सचेंज का काम भी इन्हीं गिल्स के थ्रू होता है। क्या क्लियर है? जो कि कहाँ प्रेजेंट होते हैं, मेंटल कैविटी में। अब next point, the anterior head region have sensory tentacles, ठीक है। तो इसका एंटीरियर हेड रीजन जो होता है इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं, सेंसरी टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं। क्या होते हैं, सेंसरी टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं। क्लियर है? अब बात करते हैं the mouth contain file like rasping organ for feeding called radula, ठीक है। तो उन्होंने क्या बोला कि माउथ जो है वो कंटेन करता है फाइल लाइक रेस्पिंग ऑर्गन, जिसे हम क्या बोलते हैं, रेड्यूला, क्या बोलते हैं? रेड्यूला, ठीक है। तो रेड्यूला के थ्रू फीडिंग का काम होता है, ठीक है। चलिए next, they are usually dioecious, मतलब मेल और फीमेल बॉडी अलग अलग होती है। एंड ओवीपेरस, ओवीपेरस का मतलब एग ले करते हैं, क्या करते हैं? एग ले करते हैं, ठीक है। उसके बाद विथ इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, और इनका डेवलपमेंट जो है वो कैसा होता है? इनडायरेक्ट, मतलब पहले क्या बनेगा? लार्वा बनेगा, फिर क्या बनेगा? अडल्ट फॉर्म बनेगा। क्या क्लियर है? जल्दी बताइए, क्या इतना क्लियर हुआ? तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्या होता है? इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, डायोशियस कंडीशन पाई जाती है, ठीक है, ओवीपेरस होते हैं, ठीक है। इतना समझ में आया तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए तो जल्दी से इसको खत्म करें, हटा दें। चलिए तो अब देखिए, अब चलते हैं हम जनरल फीचर्स की तरफ। तो याद करो सारे जनरल फीचर्स, तो करें स्टार्ट। चलिए तो इंट्रोडक्शन में देखते हैं। इंट्रोडक्शन में क्या लिखेंगे? सेकंड लार्जेस्ट फाइलम, ठीक है। तो animal kingdom का सबसे बड़ा फाइलम तो हो गया आर्थ्रोपोडा। सेकंड लार्जेस्ट फाइलम कौन सा हो जाएगा आपका? Mollusca, second largest phylum. Clear है? चलिए इसके अलावा हम बात करते हैं इसके हैबिटेट की, मतलब ये कहाँ पाए जाते हैं। तो ये टेरेस्ट्रियल भी होते हैं, मतलब जमीन पर भी पाए जाते हैं, टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक, ठीक है। कहाँ पाए जाएंगे? पानी में। पानी में भी कहाँ? मेराइन वाटर एंड, जल्दी बताइए एंड कहाँ पाए जाएंगे? एंड फ्रेश वाटर। क्लियर है? चलिए तो ये तो हो गया इनका हैबिटेट। क्या हो गया? हैबिटेट। चलिए अब बात करते हैं किसकी? लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की। तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पे हम देखेंगे ये क्या होते हैं, इनमें ऑर्गन लेवल पाया जाता है, ऑर्गन सिस्टम लेवल पाया जाता है, टिश्यू लेवल पाया जाता है। क्या पाया जाता है? इसमें पाया जाएगा higher level, that is organ system, organ system level of organisation, level of, क्या इतना क्लियर हुआ? चलिए उसके बाद करते हैं बॉडी प्लेन की, ठीक है। इसमें किस टाइप का पाया जाता है? सेल्यूलर मतलब एग्रीगेटेड है ना, या फिर हम बात करें ट्यूब विथ इन ट्यूब या ब्लाइंड सेक, कौन सा पाया जाएगा? तो इसमें स्टार्ट हो गए थे हमारे आगे से कौन से? ट्यूब विथ इन ट्यूब, तो यहाँ पर भी ऑब्वियस सी बात है कौन सा होगा? Tube within tube blind sac, tube within tube body plane, ठीक है। देन इसके बाद हम बात करते हैं किसकी? सिमेट्री की। इसमें कौन सी सिमेट्री पाई जाती है? तो इसमें पाई जाती है आपकी बायलेटरल सिमेट्री। कौन सी? बायलेटरल सिमेट्री। बट याद रखना, मैंने आपको सतर्क कर दिया था पहले ही कि पाइला एक ऐसा mollusca है जिसमें एसिमेट्री पाई जाती है। पाइला क्या है? mollusca है जिसमें क्या पाई जाती है? एसिमेट्री पाई जाती है। क्या पाई जाती है? एसिमेट्री, ठीक है। तो पाइला क्या होता है? एसिमेट्रिकल। क्या होता है? एसिमेट्रिकल। क्या क्लियर है? जल्दी बताइए, इसमें क्या पाई जाती है? एसिमेट्री, ठीक है। तो ये क्या है? एसिमेट्रिकल। क्लियर है? ये क्या है? एसिमेट्रिकल है। चलिए तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो हम आगे बढ़े। ओके, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? हम आगे बढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ें। अब बात करते हैं जर्म लेयर की। तो क्या यहाँ पर दो जर्म लेयर होगी, एक होगी या होगी ही नहीं? जल्दी बताइए। तो यहाँ पर तो मैम दो जर्म लेयर होगी। कितनी होगी? दो जर्म लेयर होगी, है ना, या तीन होगी? जल्दी बताइए। अरे भाई ऐसे कैसे कर सकते हो, इतना घोर पाप कैसे कर सकते हो? दो होगी ना, दो होगी ना? हाँ मैम दो ही तो होगी, पिटाई कर दूंगी अभी। कितनी होगी? तीन। आउटर, मिडिल एंड इनर। कितनी होगी? तीन होगी। कितनी होगी? तीन, ठीक है। तो कितनी जर्म लेयर होगी? तीन जर्म लेयर होगी, आउटर, मिडिल एंड इनर, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन जिसमें तीन जर्म लेयर पाई जाती है इसे हम क्या बोलते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक। क्या बोलते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन, ठीक है। तो ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन किसमें पाई जाएगी आपकी? mollusca में। सबसे बाहर वाली लेयर को हम एक्टोडर्म कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्टोडर्म, ठीक है। उसके बाद एम से मीजो, एम से मिडिल, ठीक है। तो मिडिल वाली को हम क्या बोलेंगे? मीजोडर्म, क्लियर है। उसके बाद इनर वाली को हम क्या कहते हैं? एंडोडर्म। क्या बोलते हैं? एंडोडर्म। चलिए इतना तो समझ में आ गया। अब बात करते हैं किसकी, हम सीलोम की। तो ऑर्थ्रोपोडा में, एनिलिडा में सीलोम पाया जा रहा था, ऑब्वियस सी बात है, तो इसमें भी क्या होगा? सीलोम प्रेजेंट होगा। क्या होगा? सीलोम प्रेजेंट होगा। मतलब ये भी क्या होंगे? सीलोमेट होंगे। क्या होंगे? सीलोमेट, ठीक है। अब बात आती है साइजोसीलोमेट होंगे या एंटेरोसीलोमेट होंगे, तो मैंने आपको क्लियर कर ही दिया था, ठीक है, कि एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा एंड mollusca क्या होते हैं? साइजोसीलोमेट। क्या होते हैं? साइजोसीलोमेट। क्लियर है। चलिए उसके बाद हम बात करें स्पेशल कैरेक्टर्स की, तो क्या होंगे स्पेशल कैरेक्टर्स? माउथ क्या कंटेन करता है? फाइल लाइक रेस्पिंग ऑर्गन, जो कि हेल्प करता है किसमें? फीडिंग में, जिसे क्या बोलते हैं? रेड्यूला। क्या बोलते हैं? रेड्यूला, ठीक है। तो क्या प्रेजेंट होता है यहाँ पर? रेड्यूला। और रेड्यूला क्या है जल्दी बताइए, रेड्यूला क्या है? File like, file like rasping organ, file like rasping organ जिसे हम क्या कहते हैं, रेड्यूला। क्या क्लियर है? चलिए फिर दूसरा पॉइंट, बॉडी डिवाइड करी थी इसकी, बॉडी डिवाइडेड इनटू किस किस पार्ट में, जल्दी बताइए किस किस पार्ट में डिवाइड करी थी body? Body divided into head, muscular foot and visceral hump, ठीक है, समझ में आया? तो बॉडी किसमें डिवाइड करती है? Head, muscular foot and visceral hump में। चलिए इतना समझ में आया। uh, इसमें क्या पाई जाती है जल्दी बताइए? मेंटल कैविटी। क्या पाई जाती है? मेंटल कैविटी प्रेजेंट, ठीक है। और मेंटल कैविटी क्या होता है? मेंटल कैविटी क्या होती है जल्दी बताइए। मेंटल कैविटी क्या है? यहाँ पर विसरल हम्प और मेंटल के बीच में है ना एक स्मूथ स्पॉन्जी टिश्यू की लेयर होती है और जो कि किसको एनक्लोज कर रही है, किसको कवर कर रही है, विसरल हम्प को। तो मेंटल प्लस विसरल हम्प के बीच में जो स्पेस प्रेजेंट होता है उसे हम मेंटल कैविटी बोलते हैं, जिसमें प्रेजेंट होते हैं क्या, फेदर लाइक गिल्स। क्या प्रेजेंट होते हैं? क्या होते हैं? फेदर लाइक गिल्स होते हैं, ठीक है, जो कि हेल्प करते हैं किसमें, रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन में, ठीक है, जो कि हेल्प करते हैं help in respiration and excretion. Clear है, इतना समझ में आया? चलिए फिर डाइजेस्टिव सिस्टम की हम बात करें तो यहाँ पर क्या होता है, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होता है। क्या होता है? कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम। तो यहाँ पर क्या होगा, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम। क्या क्लियर है? तो यहाँ पर क्या होता है, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका।
जल्दी से स्क्रीनशॉट लिए, ले लिया, ओके आगे बढ़े। चलिए तो अब बात करते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम की। किसकी बात कर रहे हैं? रेस्पिरेटरी सिस्टम की। तो अगर मैं बोलूँ कि रेस्पिरेटरी सिस्टम या रेस्पिरेशन किस थ्रू होता है इसमें, तो इसमें जो रेस्पिरेशन होता है क्यूटेनियस रेस्पिरेशन होता है, ब्रांकियल रेस्पिरेशन होता है, पल्मोनरी रेस्पिरेशन होता है, ठीक है। बट हम mollusca की क्या बात करेंगे कि रेस्पिरेशन जो हो रहा है वो किसके थ्रू हो रहा है? Respiration through feather like gills, ठीक है। और ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं? मेंटल कैविटी में, ठीक है। कहाँ प्रेजेंट होते हैं? मेंटल कैविटी में। क्लियर है? प्रेजेंट इन मेंटल कैविटी, ठीक है। फिर उसके बाद हम बात करें एरोबिक रेस्पिरेशन होगा, एनारोबिक रेस्पिरेशन होगा, तो क्या होगा? एरोबिक रेस्पिरेशन। क्या होगा? एरोबिक रेस्पिरेशन। अगर आपसे पूछ लिया जाए, बहुत हायर है ये, इतना नहीं पूछेगा आपसे, ठीक है। वो तो ये नॉर्मल ये पूछेगा कि mollusca में जो रेस्पिरेशन होता है वो किसके थ्रू होता है, तो आपको क्या बताना है, फेदर लाइक गिल्स प्रेजेंट होते हैं जिसके थ्रू रेस्पिरेशन होता है। फिर दूसरा क्वेश्चन ये बन सकता है कि फेदर लाइक गिल्स कहाँ होते हैं, तो वो कहाँ होते हैं? मेंटल कैविटी में। और मेंटल कैविटी क्या होती है? विसरल हम्प और स्पॉन्जी टिश्यू की एक लेयर होती है जिसे मेंटल कहते हैं। तो मेंटल और विसरल हम्प के बीच में जो स्पेस होता है उसे हम क्या कहते हैं? मेंटल कैविटी। क्या क्लियर है? चलिए फिर बात करें सर्कुलेटरी सिस्टम की, तो mollusca में, ठीक है, सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है? Open type. बट सिफेलोपोड्स जिसमें ऑक्टोपस आती है उसमें क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, ठीक है। चलिए तो लिख लें ये वाला पॉइंट, है ना, बाकी इतना इंपॉर्टेंट तो है नहीं, इससे क्वेश्चन नहीं बनते हैं। Open type of circulatory system, but but cephalopods cephalopods क्या होते हैं जल्दी बताइए। बट सेफेलोपोड एक्स ब्रैकेट में क्या लिखोगे? ऑक्टोपस, ऑक्टोपस, ठीक है। Have ठीक है, सेफेलोपोड्स ब्रैकेट में क्या है, ऑक्टोपस, ठीक है, हैव क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम। अब बात आती है सेफेलोपोड्स की। सेफेलोपोड्स क्या होते हैं? सेफेलो मतलब ब्रेन, सर, है ना, सर पर पैर जिसके प्रेजेंट होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, सेफेलोपोड्स। जैसे कि ऑक्टोपस को इमेजिन करो तो ऑक्टोपस के सर से ऐसे क्या निकलते हैं, पैर निकलते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, सेफेलोपोड्स। क्या क्लियर है आपको? इंपॉर्टेंट पॉइंट में एक और एक चीज़ और मेंशन करना है कि इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं, इसके हेड में क्या प्रेजेंट होते हैं, टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं, टेंटिकल्स। शायद वो आपने वहाँ पर मेंशन नहीं किया तो प्लीज़ वहाँ पर मेंशन कर लीजिए कि इसके जो हेड वाला रीजन है वहाँ पर क्या प्रेजेंट होते हैं, टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं, जो कि किस में हेल्प करते हैं, प्रे को कैप्चर करने में। ठीक है, लिख लेना वहाँ पर। चलिए आगे बढ़े, इतना समझ में आया तो आगे बढ़ते हैं किस पे, एक्सक्रीटरी सिस्टम पर। और एक्सक्रीटरी सिस्टम की अगर हम बात करें, ओ एक और पॉइंट, एक और पॉइंट, ठीक है। चलिए, तो ऑक्टोपस में पता है कितने ब्रेन्स होते हैं? ये तो जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है मैम, ये तो जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है। हैव नाइन ब्रेन्स, ठीक है। तो ऑक्टोपस में कितने, नौ ब्रेन होते हैं, ठीक है। ऑक्टोपस में कितने ब्रेन होते हैं, नाइन ब्रेन होते हैं। और ऑक्टोपस की एक बात यहाँ आपको थोड़ा सा जनरल नॉलेज के लिए बताऊं क्या, ऑक्टोपस अपने एग ले करती है ना तब, ठीक है, तो वो क्या करती है, जो फीमेल ऑक्टोपस रहती है वो अपने एग को कवर कर लेती है। क्या कर लेती है, कवर कर लेती है, और तब तक वहाँ से नहीं हटती जब तक उसमें से क्या ना हो जाए, हैचिंग ना हो जाए, ऑक्टोपस क्या जो उसके बच्चे हैं वो ना निकल जाए, ठीक है। मतलब एक फीमेल ऑक्टोपस अपने बच्चों के लिए अपना बलिदान कर देती है। क्लियर है। चलिए उसके बाद हम बात करते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम की। तो एक्सक्रीटरी सिस्टम में हम पढ़ेंगे कि एक्सक्रीशन भी किसके थ्रू हो रहा था, जल्दी बताइए। एक्सक्रीशन भी हो रहा था फेदर लाइक गिल्स के थ्रू। किसके थ्रू? फेदर लाइक गिल्स, ठीक है। तो फेदर लाइक गिल्स ही किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, एक्सक्रीशन के लिए। किसके लिए? एक्सक्रीशन के लिए। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, चलिए आगे बढ़े। चलिए बात करते हैं नर्वस सिस्टम की। तो यहाँ पर यहाँ पर टेट्रान्यूरल नर्वस सिस्टम पाया जाता है। mollusca में क्या पाया जाता है? टेट्रान्यूरल नर्वस सिस्टम। बहुत एडवांस हो गया, ठीक है, बस मैं सिर्फ आपकी तसल्ली के लिए बता रही हूँ, बाकी इतना नहीं जाना आपको। टेट्रान्यूरल नर्वस सिस्टम, ठीक है। मतलब टेट्रा का मतलब चार है ना, टेट्रा न्यूरल नर्वस सिस्टम का मतलब क्या होता है, दो सेरिब्रल गैंग्लिया जो है वो अटैच रहते हैं, वेंट्रली अटैच रहते हैं, किससे, पेडल गैंग्लिया से, किससे, पेडल गैंग्लिया से, ठीक है। इसे हम क्या बोलते हैं, tetra neural neural nervous system. Clear है? बहुत एक्स्ट्रा हो गया, आपको नहीं पूछेगा ना, आपको याद रखना, ठीक है। चलो लिख दूं क्या, आ, क्या बोलना था, cerebral ganglia connected to pedal ganglia on ventral side, ठीक है। तो वेंट्रल साइड क्या होते हैं, जो सेरिब्रल गैंग्लिया होती है वो कनेक्ट होते हैं किससे, पेडल गैंग्लिया से, ठीक है। चलिए इतना समझ में आया, बहुत एक्स्ट्रा है, ठीक है, आप बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, मैं खुद बोल रही हूँ, बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। ऐसा ना हो कि पता चले आप बोले कि मैम आपने नर्वस सिस्टम तो लिख दिया बट आपने बताया नहीं, आपने सिर्फ बोल दिया हाँ नर्वस सिस्टम प्रेजेंट होता है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ऑक्टोपस में नाइन ब्रेन्स है तो नर्वस सिस्टम तो होगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। बट आपको कन्फ्यूजन ना हो इसलिए मैंने बता दिया। चलिए तो अब बात करते हैं हम किसकी, रिप्रोडक्शन की। तो सेक्सुअल, ऑब्वियस सी बात सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। यूजुअली ये क्या होते हैं, डायोशियस, है ना, यूजुअली डायोशियस। डायोशियस का मतलब क्या होता है, यूनिसेक्सुअल, मतलब इनकी मेल एंड फीमेल बॉडी जो होती है वो क्या होती है, अलग-अलग होती है, ठीक है। मेल बॉडी अलग होती है, फीमेल बॉडी अलग होती है, क्लियर है। फिर इसकी बात हम बात करते हैं किसकी, कि आ, इसमें लार्वा प्रेजेंट होता है क्या, लार्वा जैसी कोई चीज़ होती है तो बिल्कुल होती है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, क्या होगा, या पहले इससे पहले ये पॉइंट लिख देते हैं, ये क्या होते हैं, ओवी पैरस, क्या होते हैं, ओवी पैरस, एग ले करते हैं। अभी बोला मैंने कि ऑक्टोपस क्या करती है, अपने अंडे को बचाने के लिए, अपने बेबी को बचाने के लिए क्या कर देती है, अपना बलिदान कर देती है, ठीक है। चलिए उसके बाद हम बात करते हैं कि इसमें क्या होता है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, क्या होता है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, क्लियर है। मतलब यहाँ पर क्या होता है, लार्वा प्रेजेंट, ठीक है, मतलब क्या है यहाँ पर, लार्वा प्रेजेंट हो रहा है। डायरेक्ट एडल्ट फॉर्म ना बनके पहले क्या बन रहा है, लार्वा, क्लियर है, समझ में आया। तो यहाँ पर इसे ब्रैकेट में लिख लीजिए। चलिए तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ओके। चलिए चलिए आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। और हम चलते हैं एग्जाम्पल की तरफ। तो देखिए ये क्या है, पाइला है। क्या है, पाइला है, ठीक है। चलिए तो ये क्या है, पाइला है। और पाइला को हम क्या बोलते हैं, कॉमनली क्या बोलते हैं, एप्पल स्नेल। क्या बोलते हैं, एप्पल स्नेल, ठीक है। चलिए तो ये क्या है, इसका कैलकेरियस शेल है। ये क्या है, कैलकेरियस शेल। तो ये क्या है, कैलकेरियस शेल, ठीक है। फिर ये इसकी बात करें तो ये तो क्या है, पिंकटाडा। क्या है, पिंकटाडा, जिसे हम पर्ल ऑयस्टर कहते हैं, ठीक है। जो मोती मिलते हैं समुद्र से, ठीक है, जो प्यारे प्यारे से आपको मोती मिलते हैं समुद्र से, वो किसके थ्रू मिलते हैं, पिंकटाडा के थ्रू, ठीक है। तो पिंकटाडा क्या है, पर्ल ऑयस्टर। क्या है, पर्ल ऑयस्टर, ठीक है। उसके बाद हम बात करें सेपिया, तो सेपिया क्या होती है, कटल फिश। सेपिया क्या होती है, कटल फिश। क्लियर है। तो सेपिया क्या है, कटल फिश है। ओके, आगे बढ़ें। चलिए एक मिनट, मैं कुछ चीज लिख रही हूँ, अभी आप मत देखना इसको। चलिए तो हमने क्या देखा, पाइला जिसे हम एप्पल स्नेल कहते हैं, फिर दूसरा पर्ल ऑयस्टर जिसका नेम है पिंकटाडा, एंड तीसरा वाला जो है सेपिया जिसे हम कटल फिश कहते हैं। चलिए इतना हो गया, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं, चलते हैं। ये क्या है, लोलिगो। क्या है, लोलिगो। तो स्क्विड जो है ये भी कौन से उससे बिलोंग करता है, सेफेलोपोड से, ठीक है। सेफेलोपोड मतलब देखिए इसके सर से पैर निकले हैं, टेंटिकल्स निकले हैं, ठीक है। तो ये भी क्या है, सेफेलोपोड है, ठीक है। तो लोलिगो भी क्या है, सेफेलोपोडा, ठीक है। ये भी क्या है, सेफेलोपोड। ये भी क्या है, सेफेलोपोड, क्योंकि इसके भी सिर पे पैर हैं, ठीक है। तो लोलिगो प्लस ऑक्टोपस दोनों क्या है, सेफेलोपोड हैं, ठीक है। ऑक्टोपस को और हम क्या बोलते हैं, डेविल फिश। लोलिगो को क्या बोलते हैं, स्क्विड। क्या बोलते हैं, स्क्विड, ठीक है। ये क्या है, प्लेशिया। ये क्या है, प्लेशिया। देखो ये क्या छोड़ रहा है, ऐसा रंग जैसे छोड़ रहा है ना, ये ऐसे सच में करता है पानी के अंदर, ये क्या छोड़ता है, ऐसे रंग छोड़ता है, ठीक है। अपना जो पॉइजन है वो छोड़ता है, इसको क्या बोलते हैं, सी हेयर। क्या बोलते हैं, सी हेयर। चलिए इतना समझ में आया तो पेन पेपर से लिखा, ठीक है। चलिए इतना समझ में आया, चलिए आगे बढ़े।
चलिए फिर देखिए नेक्स्ट क्या है, डेंटेलियम। क्या है? डेंटेलियम। डेंटेलियम को हम क्या बोलते हैं? टस्क सेल। क्या बोलते हैं? टस्क सेल, ठीक है। ये क्या है? चीटोप्लूरा। क्या है? चीटोप्लूरा। क्लियर है? कैसा दिख रहा है ना, अच्छा दिख रहा है, बुरा दिख रहा है? ये क्या है? चीटोप्लूरा। तो इतना समझ में आया? मैं कभी कभी व्हाट्सएप वाली टाइपिंग कर देती हूँ। चलिए इतना समझ में आया। चलिए तो देखिए यहाँ पर क्या हो गया, पेन पेपर से लिखा और आपने देखकर चीटा। ये क्या हो गया इसका निमोनिक्स। कैसा निमोनिक्स हुआ मैम? देखिए पेन से क्या है? पाइला, ठीक है, पेन से क्या है? पाइला। पेपर से है पिंकटाडा, से से है सेपिया, ठीक है। देखिए आपका कैपिटल अल्फाबेट का ही कुछ मतलब होता है, स्मॉल का कुछ नहीं है यहाँ पर। तो पेन से है पाइला, पेपर से है पिंकटाडा, से है सेपिया, और से आ, लिखा से है लोलिगो, ऑक्टोपस से है और, और से है ऑक्टोपस, आपने से है अप्लेशिया, और देखकर से है डेंटेलियम एंड चीटा से है चीटोप्लूरा। क्या क्लियर है? जल्दी बताइए। तो डेंटेलियम क्या है? टस्क सेल, एंड चीटोप्लूरा क्या है? चीटॉन। क्या क्लियर है? जल्दी बताइए। तो ये हो गया आपका निमोनिक्स। ये क्या हो गया? निमोनिक्स। पेन पेपर से लिखा और आपने देखकर चीटा। क्लियर है? चलिए तो जल्दी से ये निमोनिक्स भी लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए निमोनिक्स का। ओके चलिए तो ले लिया स्क्रीनशॉट। आगे बढ़ें तो यहीं पर समाप्त होता है हमारा phylum mollusca. आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो जल्दी से फटाफट लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर तो फॉलो कर रहे होंगे ऐसा मैं सोच रही हूँ, अगर नहीं कर रहे तो जल्दी से जाइए, पहले सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे सारे के सारे अपडेट्स नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके, सारी वीडियोस आप टाइम पर देख सके, जिससे बैकलॉग हो आपका ज़ीरो, तो पढ़ने में अलग ही मज़ा आएगा। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज पर, ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is W W dot magnet brains dot com. इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर, जैसे कि Facebook, Instagram, Telegram, Twitter and WhatsApp. आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book की फैसिलिटी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं हमारे टॉप कोर्सेज की तरफ। हमारे टॉप कोर्सेज आपको अवेलेबल है Hindi medium channel and English medium channel both.
और हिंदी मीडियम चैनल पर हिंदी के टीचर्स पढ़ाते हैं, इंग्लिश मीडियम चैनल पर इंग्लिश के टीचर्स पढ़ाते हैं। बात आती है कि इन चैनल पर कौन कौन से कोर्सेस अवेलेबल है, तो यहाँ पर अवेलेबल है आपको CBSE बोर्ड, साथ में स्टेट बोर्ड्स की तैयारी भी कराई जाती है, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. इसके साथ ही Vedic maths, crash course and spoken English, ये सारे के सारे कोर्सेस आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ हंड्रेड परसेंट फ्री में मिलते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन, मतलब अब शिक्षा लेने के लिए पैसा देने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। तो जुड़े रहिए मुझसे एंड Magnet Brains से, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.